दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम भारत के नए एयर डिफेंस सिस्टम के बारे में बात करेंगे, जो कि सुपरसोनिक टारगेट्स को भी खत्म कर सकता है। हम बात कर रहे हैं vertical launched short range surface to air missile system के बारे में। ये भारत द्वारा डेवलप किए जा रहे Astra air to air missile system के ऊपर बेस्ड एक एयर डिफेंस सिस्टम है। यह हमारे देश के multi layered air defence system का एक हिस्सा है। यह हमारे देश का पांचवा इंडिजिनस एयर डिफेंस सिस्टम है, जो कि हमारी एयर डिफेंस रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए बनाया जा रहा है। हमारे देश के मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस में सभी तरह के एयर डिफेंस सिस्टम शामिल हैं और इस सिस्टम में सभी एयर डिफेंस सिस्टम मिलकर काम करेंगे। हमारे देश का जो S four hundred missile defence system होगा, वो 400 किलोमीटर दूर से ही किसी टारगेट को इंटरसेप्ट करने की क्षमता रखता है और जो हमारे short range air defence system है, जैसे कि आकाश मिसाइल डिफेंस सिस्टम और Q R SAM missile defence system, वो शॉर्ट रेंज के ऊपर टारगेट्स को इंटरसेप्ट करेंगे। लेकिन जो ये Astra missile based air defence system बनाया जा रहा है, ये एक point defence interceptor air missile defence system है, जो कि बहुत करीब आ चुके टारगेट्स को इंटरसेप्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। ये इसे आप हमारे एयर डिफेंस अम्ब्रेला का लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस के तौर पर समझ सकते हैं। भारत के डीआरडीओ ने इस सिस्टम पर काम करना शुरू कर दिया है। इस सिस्टम के दो वेरिएंट्स होंगे, एक एयरफोर्स वेरिएंट होगा और एक इंडियन नेवी का वेरिएंट होगा। एयरफोर्स को high mobility truck mounted canister based surface to air missile defence system मिलेगा और नेवी को canister based surface to air missile system मिलेगा। नेवी इस सिस्टम को अपनी फ्रंट लाइन वॉरशिप्स पर डिप्लॉय करेगी। हर एक वर्टिकल लॉन्च यूनिट में eight heavily modified quick reaction SAM system होंगे और इनमें सुपरसोनिक टारगेट्स को खत्म करने की क्षमता होगी। कैनिस्टर्स को ऐसे डिजाइन किया गया है कि ये मिसाइल्स को हॉट मोड में लॉन्च कर सकते हैं। इसमें मिसाइल के इग्निशन को कैनिस्टर के अंदर ही शुरू कर दिया जाता है। आमतौर पर कुछ मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स में मिसाइल को फायर करने से पहले कैनिस्टर से बाहर पुश किया जाता है और फिर वो लॉन्च होती हैं, लेकिन इस सिस्टम में मिसाइल कैनिस्टर के अंदर ही इग्निशन शुरू कर देगी, जिससे लॉन्च काफ़ी तेजी से होगा और हमें एक quick reaction missile defence system मिलेगा। हर एक वर्टिकल लॉन्च यूनिट को ऐसे डिजाइन किया गया है कि वो मिसाइल्स को एक के बाद एक तेजी से लॉन्च कर सकेगा। ऐसा तब किया जाएगा जब इसे मल्टीपल प्रोजेक्टाइल्स को हिट करना हो। Astra missile बेस्ड ये एयर डिफेंस सिस्टम एक quick reaction point defence system है, जिसे कि सुपरसोनिक सी स्कीमिंग टारगेट्स के अगेंस्ट इस्तेमाल किया जाएगा। ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर पाएगा। इसके साथ ही ये एयरक्राफ्ट, यूएवीज और दूसरे म्यूनिशंस को भी इंटरसेप्ट कर सकेगा। अभी तक इसकी रेंज के बारे में डीआरडीओ ने जानकारी नहीं दी है, लेकिन ऐसा अज्यूम किया गया है कि अस्त्र मार्क वन कॉन्फ़िगरेशन में इसकी रेंज 40 किलोमीटर से लेकर 50 किलोमीटर तक की होगी और जो फ्यूचर अस्त्र मार्क टू वेरिएंट होगा उसकी रेंज 80 किलोमीटर तक होगी।
Astra missile हमारे देश की इंडिजिनस एयर टू एयर मिसाइल है, जो कि हमारे सू थर्टी एम के एयरक्राफ्ट में इंटीग्रेट की जा चुकी है और बाकी एयरक्राफ्ट में धीरे धीरे इंटीग्रेट की जा रही है। डीआरडीओ ने इसके स्पिन ऑफ वेरिएंट की पॉसिबिलिटी को ध्यान में रखते हुए एक spin off ground based Astra missile system को डेवलप करने के लिए सभी डेटा पहले ही कलेक्ट कर लिया था। इसमें उन्होंने ये भी चेक किया था कि सरफेस टू एयर मोड में ये मिसाइल कैसे काम करेगी, तो उन्हें ये पता चला था कि ये system surface to air mode में बहुत अच्छा काम करेगा, जिसके बाद डीआरडीओ ने इसकी डेवलपमेंट को शुरू किया है। Vertical launched short range surface to air missile system की फैमिली में एयरफोर्स वेरिएंट में एक truck mounted command and control unit होगी, जिसमें एक रडार होगा और four to six missile firing units होंगी और एक रिप्लेनिशमेंट सपोर्ट ट्रक होगा। जो नेवी के लिए वेरिएंट बनाया जाएगा उसको शिप के मेन और सेकेंडरी रडार सिस्टम के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा। इस इंटीग्रेशन के बाद ये सिस्टम ट्रैकिंग एंड डिटेक्शन के लिए शिप के रडार सिस्टम का इस्तेमाल करेगा। एयरफोर्स एक ऐसे सिस्टम की तलाश में थी जो कि वो अपने सी वन थर्टी या इल्यूशन सेवेंटी सिक्स एयरक्राफ्ट से ट्रांसपोर्ट कर सके। ये vertical launched air defence system हमारे आकाश एयर डिफेंस सिस्टम को सप्लीमेंट करेगा। ये vertical launched Astra missile based system हमारी नेवी की फ्रंट लाइन वॉरशिप्स में लगे पुराने हो चुके Israeli supplied Barak one point defence interceptor missiles को रिप्लेस करेगा। ये भी एक सवाल सामने आता है कि Astra missile की रेंज तो 110 किलोमीटर की है, तो इस सिस्टम की रेंज इतनी कम क्यों है? तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो एयर टू एयर मिसाइल की रेंज होती है उसे फास्ट मूविंग एयरक्राफ्ट के अगेंस्ट एक एल्टीट्यूड के ऊपर हेड ऑन इनकाउंटर्स के लिए एस्टिमेट किया जाता है। लेकिन जब इन मिसाइल्स को ग्राउंड से स्टेशनरी प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जाता है तो इनकी रेंज काफ़ी कम हो जाती है। ये सिस्टम हमारी नेवी और एयरफोर्स दोनों के लिए काफ़ी खास होने वाला है। यहाँ पर आपको बता दें कि जो supersonic sea skimming cruise missiles होती हैं वो काफ़ी लो फ्लाई कर सकती हैं और वो रडार से इतनी देर तक छुपी रह सकती हैं कि वो शिप या जहाँ आपके टारगेट के काफ़ी करीब आ जाएं और उनकी ज़्यादा स्पीड होने के कारण आपकी शिप या आपके सिस्टम को तभी उस मिसाइल के बारे में पता चलता है जब वो आपके काफ़ी करीब आ जाती है। तो वहाँ पर आपके long range air missile defence system काम नहीं आते हैं, तब ऐसे ही सिस्टम काम आते हैं जो कि पॉइंट डिफेंस इंटरसेप्टर सिस्टम होते हैं, जो कि काफ़ी तेज़ी से लॉन्च होकर किसी भी मिसाइल को इंटरसेप्ट कर सकते हैं। यही कारण है कि ये सिस्टम इतना इंपॉर्टेंट है और ये सुपरसोनिक मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर पाएगा। एक multi layered air defence system में अगर कोई टारगेट आपकी long range air defence system से बच जाता है तो उसको इंटरसेप्ट करने के लिए इन्हीं short range quick reaction systems का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि बहुत तेज़ी से हरकत में आ जाएंगे और टारगेट को इंटरसेप्ट कर देंगे।
इससे पहले हम अमेरिका से उनका एक multi layered missile defence system N A S A M S two खरीदने वाले थे। ये अमेरिका का एक multi layered missile defence system है, लेकिन हमारी इंडियन एयरफोर्स ने इंडियन गवर्नमेंट को ऑफिशियली ये बता दिया था कि वो इस अमेरिकन सिस्टम को खरीदना नहीं चाहते हैं। इससे पहले अमेरिका के साथ इन सिस्टम्स को खरीदने की बात चल रही थी। ये डील वन बिलियन डॉलर्स पर एस्टिमेट की गई थी। इस सिस्टम में A I M one twenty D और A I M nine X जैसी एयर टू एयर मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया था। इसमें भी अमेरिका की एयर टू एयर मिसाइल्स को वर्टिकली लॉन्च किया जाता है, लेकिन एयरफोर्स ने इंडियन सिस्टम का साथ देते हुए इस सिस्टम को नहीं खरीदा और अपने Astra missile बेस्ड सिस्टम को सपोर्ट किया। उस वक्त हमारे देश के डिफेंस एनालिस्ट भी ऐसा कह रहे थे कि इस अमेरिकन सिस्टम को खरीदना नहीं चाहिए क्योंकि हमारे पास एक लोकल मिसाइल सिस्टम जैसे कि आकाश और क्यू आर सैम अवेलेबल हैं जो कि वैसी ही सेम कैपेबिलिटीज़ वाले हैं। उस वक्त ये चिंता भी जाहिर की गई थी कि क्योंकि हमारे पास पहले ही अलग अलग देशों द्वारा बनाए गए एयर डिफेंस सिस्टम अवेलेबल हैं, तो अगर हम एक अमेरिकन सिस्टम को खरीद लेते हैं तो इन सभी सिस्टम्स को एक साथ इंटीग्रेट करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा और हम एक multi layered air defence system को नहीं बना पाएंगे। क्योंकि इससे पहले भी हम देख चुके हैं कि अमेरिका अपने सिस्टम को रशियन सिस्टम के साथ इंटीग्रेट नहीं करना चाहता है और वो प्रॉब्लम भी तब भी सामने आ जाती थी। इसीलिए हमारे लिए यही लॉजिकल ऑप्शन थी कि हम हमारे इंडियन सिस्टम को लेकर ही आगे बढ़ें और इस सिस्टम की डेवलपमेंट काफ़ी एडवांस स्टेज पर चल रही है क्योंकि हमारे पास इसमें इस्तेमाल की जाने वाली Astra missile पहले ही अवेलेबल है। तो ऐसा एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि इसी साल इस सिस्टम का एक सरप्राइज टेस्ट हो सकता है। और इसके साथ ही हमारा डीआरडीओ भी एक ऐसे हाई एनर्जी मोड में चल रहा है जैसे इसको पहले कभी नहीं देखा गया था। तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन है कि ये टेस्ट हम अगले कुछ दिनों में देख सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।